आपके लिए उनका मोड कैसा है उनका एक्षन क्या होगा ट्रू इंटेंसिन क्या है और वह क्या मैसेज्ज देना चाहते हैं तो बिल्कुर रिलाक्स देहना है और इंटेंशन सही रखना है यहाँ पे और सिर्फ आपको अपने परसन के बारे में ही सोचना है तो चलिए यह है कलेक्टिब रिटिंग और सारे साइन के लोग देख सकते हैं तो रिलाक्स हो जाएए इंटेस प्रेस काइट करें डिवाइन काइट करें अगलार के दिप शक्ति काइट करें मेरे वीवर्स के पार्टनर्स की टू फिलिंग्स क्या है क्या मैसेज देना चाहते हैं जिस प्रेस काइट करें डिवाइन काइट करें कमिटमेंट क्या बात है जब आप अटेंसन नहीं देते हो तो इनका जो सर्व है ना घूमने लगता है चारो दिसाओं में फाइटिंग बेर स्ट्रोंग क्या मैसेज देना चाहते हैं मेरे वीवर्स के पार्टनर्स आज शुवर शुवर आज शुवर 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 बश्रक्राइट करें आज इस बेस कैड करें गुद्निव्स की वाइब्रेशन आएं और यहां कमिटमेंट की हैं I am fine traveling you are my life sleepless nights no nothingness long distance नाराज कुछ इस तरह वो है हमसे जैसे किसी और ने मना लिया हो doubt होने लगा है इन्हें आपके बदलाओं से legal issue आपके और के साथ भी involved हो तो कुछ वियर्स यहां आपके partner को ऐसा लग रहा है कि अगर आप कोई action नहीं ले रहे हो या आपने कुछ ऐसी बाते कह दी उनके सामने रख दी या फिर हो सकता है कि आप अपने उपर ज़्यादा focus करें तो इन्हें लगने लगा है कि आपके जिंदगी में कोई और तिसरा आप दोनों के बीच में कोई तिसरा इंसान आ गया है legal issue and I miss you so much confused I want to touch you, hug you I am not fine क्या बात है please take care of yourself क्या बात है बहुत फिक्रोडी अपना धियान रखा किजिए आप सही रहोगे, आप खुश रहोगे, मस्त रहोगे तो ये भी मस्त रहेंगे आप नहीं तो ये कुछ भी नहीं past life relationship blockage fighting and be strong यहाँ पे कुछ वियर्स आपको मैं पहले guide कर दूँ कुछ वियर्स blockage है आपके relationship में अगर past life connection भी है तो यहाँ पे कुछ नग कुछ blockage है, जो past से है अगर आपका past connection है तो आपको अपने कर्मा अपने blockage हिल करने होंगे क्योंकि blockage वहाँ से भी आ रहा है चीक है कुछ blockage वहाँ से भी आ रहा है क्योंकि past life and blockage तो कहीं ने कहीं प्यार है, emotions है, confusion भी है देखे मुझे लगता है कि दोनों को ही tension होता है ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही इंसान को है blockage है तो कहीं न कहीं दोनों को ही tension है इस रिस्ते को लेकर चाहते तो है कुछ और लेकिन हो रहा है कुछ और commitment की बात हुई तो भाई ये person आपको commitment तो देना चाहते है commitment I am fine, sleepless night no nothingness तो ये person जो है हो सकता है, ये आपसे खुल नहीं रहे है बट इनके मन में बहुत सारी बाते है जो positive है आपको लेकर तो देखिए चीजे छुपाना ये भी मजबूरी है जूट बोलना कभी-कभी ये भी मजबूरी हो जाता है क्योंकि ये खुद कह रहे है कि मैं तुम्हारे साथ को सूँ मुझे निन नहीं आती मतलब कि ये person अगर आपसे जूट भी बोल रहे है clarity नहीं दे रहे है या आपके responsibility नहीं उठा रहे है commitment नहीं दे रहे है तो ये person भी नहीं सो पाते है इन्हें भी सोने जब जाती है तो इन्हें भी घूटन सी महसूस होती है हो सकता है वो कभी-कभी आपको महसूस करते है जहां उस वक्त आप नहीं होते हो तो उन्हें कहीं न कहीं anxiety भी होती है नीन भी नहीं आती है headache भी इन्हें होता है हो सकता है commitment की बात है तो यहाँ पे कुछ caste issue भी आ रहे है age gap भी आ रहे है लेकिन इस person को ऐसा लगता है कि आप उनकी जिन्दगी में वापस आ जाओ मुझे लग रहा है कि कोई है यहाँ पे fighting and be strong कोई है आप यहाँ पे आपके person कोई भी है यहाँ पे जो patience खोदते हो ठीक है patience खोदते हो और इस बीच में क्या होता है यह कोई एक है जो किसी का सुनना नहीं चाहता और जिस बज़े से क्या होता है खुलकर express नहीं हो पाते है और patience नहीं रख पाते हैं और fighting हो जाती है ठीक है चाहे आप इस रिष्टे को कितना भी manifest करो लेकिन जब तक आप अपने मन के blockage को हिल नहीं करोगे या आपके partner अपने blockage को हिल नहीं करें चाहे उनका मन का हो चाहे past life relationship का हो लेकिन fighting अगर आप दोनों में होती है यही एक बज़ा है आपको भी tension होता है उन्हें भी tension होता है तो कही न कहीं हो सकता है कि यह person आपकी responsibility नहीं उठा रहे है लेकिन यह कह रहे है कि वो जरूर उठाएंगे थोरा confused है life में लेकिन भी इस आपको कर रहे है देखिए आपको दिल से commitment देना चाहते है लेकिन मतलब होता है न कि एक parents उदर problems create कर रहे है कुछ blockage problems create कर रहे है अब आप दोनों के बीच में fighting हो जाती है कोई एक दुसरे को नहीं समझ पारे तो यह सक्क्या है fighting ही है emotions हो सकता है हो सकता है आपके partner प्यार करते हैं लेकिन जहार नहीं कर रहे है क्योंकि कभी कभी दो रहा पे चलना भी मुश्किल होता है confusion होता है माई उसी होती है उदासी होती है घुटन होती है लेकिन आपके person कहना चाहते है कि आप अपना धियान रखा किजिए उन्हें फिक्र हो रही है अपने health का अपने खाने का ज्यादा time तक आपको जागना नहीं है हो सकता है आप late night जागते हो तो यह आपको समझते हैं जानते हैं खुटन पैस भाई भी करते हूँ तो यह person कहा रहा है please take care of yourself देखिए यह खुटन नहीं है और आपको दुख देकर आपसे जूट बोलकर या इन्होंने किसी परकार की cheating की है बाते चुपाई हैं तो यह भी खुटन नहीं है उन्हें एहसास है कि आपको तो वो हैं और आपके बिना वो खाली पन है ठीक है तो है इनके अंदर भी वो चीज़ है और यह सब problems आप दोनों में क्या जो problems होते हैं वो blockage create करता है जो आप दोनों के बीच में है कुछ भी वर्स आपके fighting हो रही है जब भी आप लोग में fighting हो तकता है बहस से ना होती हो दिल और दिमाग में fighting होती हो या आपने दिल और दिमाग में fighting कर रहे हैं या पिर आप लोग में से बातचीत होती है तो fighting हो जाती है क्योंकि यहां result किसी को नहीं मिल रहा कुछ के लिए commitment है तो parents issue, third party issue या फिर आप दोनों के विच में trust issue यह सब blockage यह सब blockage करवाता है और कुछ words यहां पर कोई हैं जो कभी-कभी patience खो देते हो या आप भी हो सकते हो या आपके partner हो सकते हैं long distance relationship दिख रहा है तो कहीं न कहीं यह person हो सकता है कि आपसे मिलना चारे क्योंकि traveling की energy you are my life long distance कुछ इस तरह वो नाराज है हमसे बाबू थोड़ा वेर रहेगा fighting से बचिएगा क्योंकि देखिए इनके मन में भी यह अगर खुस नहीं है और blockage है वहां पे devil आकर fight करा देता है आप सोच रहे हैं लेकिन आपसे खुल नहीं रहे हैं क्योंकि यह खुद इनको नहीं पता है प्यार तो करते हैं लेकिन दरसल आपको clarity नहीं दे पा रहे हैं आपके साथ न्याय नहीं कर पा रहे हैं वो भी चाहते हैं आपके साथ न्याय हो legal issue है तो यह भी चाहते हैं कि इस छुपाना, confusion, problems कुछ है तभी तो और ये problems क्यों आते हैं क्योंकि 100% जहां blockage है बहुत सारे obstacles है उसमें भी past life connection है भाई तो यहाँ पे बहुत सारे चीज़ को release करने होंगे, यहाँ पे उन्हें लग रहा है कि आप उन्हें अगर मौका नहीं दे रहे हो अगर आप उन्हें अग्रोड कर रहे हो तो उन्हें ऐसा भी लग रहा है कि सायद उन्की जगा किसी और ने ले ली हो जिस वज़े से यह सोने पा रहे है यह खाली पने एक तनहाई है और मन में एक डर भी है और यह खुस भी नहीं, I am not fine यह कहना चाहते है कि देखो मैं जिन्दगी में बहुत उलज गया हूँ मैं खुस नहीं हूँ प्लीज अपना ख्याल रखा करो देखे एक टाइम होगा वो सब कुछ ठीक करेंगे इस वक्त आपको कहना चाहते है कि आप स्मार्ट हो, स्ट्रॉंग हो आपके अंदर स्ट्रेंथ है तो आप कहीं न कहीं आप खुस रहो बिस्ट्रॉंग यह कहना भी जाते है आप स्ट्रॉंग हो और स्ट्रॉंग ही रहना अपना ध्यान रखना खाना, पीना, जो भी हो अच्छे से लो, अच्छे सनीन्द पुरी करो अपना हैल्थ का ध्यान करो अगर आप जॉब करते हो तो अच्छे से आप अपने करियर पर फोकस करो तो यह आपके परसन आपको संधेश भी देना चाहते हैं लेकिन उन्हें भी एहसास है कि आपका कहीं न कहीं जन्मों का रिस्ता है पास्ट लाइक करिक्शन है तभी तो इतना केयर करना डिस्टंस मेंटेन कर कर भी मैंड सेट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपको दिलो दिमाख से निकाल नहीं पा रहे हैं एक दुखी उदासी वाली वैब्रेशन है कि परशानी इनके लाइप में है नो डाउट है और कहना चाहते हैं यह कि आप उनकी जिन्दगी हो लॉंग डिस्टंस है बाबू यहाँ पर कुछ के लिए ट्रैवल या कुछ के लिए कॉल मेसेज ठीक है या अचानक से अनब्लॉक किया जा सकता है या फिर वीडियो कॉल किया जा सकता है तो मिलने आओ ठीक है यह वाली भी वैब्रेशन यहाँ मुझे दिख रही है तो कमिटमेंट में कास्ट इशू भी हो सकते है ठीक है सोसाइटी समाज की प्रॉब्लम्स भी हो सकती है और एज गयाब भी हो सकता है फाइनास से रिलेटेड भी आप दोनों के बीच में कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है कोई रिच हो सकता है कुछ लोग के लिए हो सकता है या कोई रिच आप भी हो सकते हो तो पैसे भी यहाँ पे आ रहे है ठीक है सोसाइटी समाज की इमेज भी आ रही है लेकिन यह परसन आपसे प्यार करते है अगर कमिट्मेंट को लेकर कोई इशू चल रहे तो यह परसन आपको कमिट्मेंट देना चाहते है लेकिन हाँ यह चाहते तो बहुत कुछ करना लेकिन साइट यह खुल कर आपसे कहने ही पा रहे है लेकिन उन्हें आपसे प्यार है, I want to touch you, hug you, आपको गले लगाकर ये एहसास भी दिलाना चाहते हैं, हो सकता है, इस वक्त उनका डिवाइनिंग टाइम ना हो, समय सपोर्ट ना कर रहा हो, फिवर में ना हो, तो ये परसंड ये एहसास कराना चाहते हैं, गले लगाकर तेसे हो क्यों होता है ना, जिसे आपके लाइफ में कोई आगे है, तो आप इंसे डिस्टंस मेंटेन करते हो, आप टच नहीं करने देते हो, तो ये चीज़ ये परसंड के मन में है, कि इस तरह वो आपके साथ आएं, तो उन्हें एहसास हो कि हाँ, आप उनके ही हो, ठीक है, तो इन है, वाबू, ठीक है, यहाँ पर फाइटिंग बहुत स्टॉंग है, और ट्रैबलिंग है, कॉल मैसेज है, कुछ लिगल इशू से रिलिटेश प्रॉब्लम सो रही है, या पिर हो सकता है कि इनके पैरेंस से इनको बेदखल करना चाहते हैं, अगर वो आप से मैरेज करें, आ जब तक कि आपको कमिट्मेंट नहीं देंगे, लेकिन वो देंगे, ऐसी वाली एनर्जी, क्योंकि यह नेक्स लेबल पर लेकर जाना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन माइंड डिस्टर्ब है, ब्लॉकेज है, ब्लॉकेज के साथ कर्मा भी होता है, लेकिन कम से कम दो कार्स निक रक रहे हैं, और समझ नहीं पा रहे हैं कि उनके साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, सब कुछ सही चल रहा था, फिर अचानक से इतने सारे आप्स्टिकल कैसे आने लगें, ठीक है, और यह सब कुछ अच्छा अच्छा होने के बापजूद भी सब कुछ बुरा-बुरा सा हो रहा है, और देखें, टेंसन भी बर रहा है, प्रॉब्लम्स भी बर रहे हैं, ठीक है, स्टक आप भी रहते हैं, यह खुद नहीं समझ पा रहे हैं, और यह सोच रहे हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, सबसे बड़ बात मुझे यहां की वैबरेशन है, यह परसर आप से पूछना होगी, यह वाली कुछ वीवर्स आपके साथ हो सकता है, या आपके पार्टनर के साथ हो सकता है, वो कॉल क्यों नहीं कर रहे हैं, वो कहा हैं, तो इस तरह की वैबरेशन मुझे यहां पर दिखाए देरी, कई थाट पार्टी के साथ तो नहीं है, तो थाट पार्टी को लेक कहीं न कहीं आप भी confused रहते हो और इस थटपाटी के वज़ा से भी आप दोनों में fighting भी होती है क्योंकि छीजे चुपाते हैं ताकि balanced हो लेकिन कहीं न कहीं बैलेस्ट के चक्कर में in balance energy हो जाती है ठीक है कोई बात नहीं prayer प्रातना किजिए God आपके साथ हैं जो भी issue आ रहे है ये problems को आपके partner भी देख रहे हैं और आप भी देख रहे हो ठीक है तो कहीं न कहीं commitment issue यहां पे है जो ये नहीं दे पार हैं लेकिन ये कहना चाहते हैं I am fine मतलब आपको commitment देकर इनके अंदर भी वो खुसी मिलेगी क्योंकि ये भी चाहते हैं लेकिन कुछ blockage कुछ devil आप सकते हो और वो आपको मिल सकता है लेकिन पहले है खुद को बदलेंगे कुछ इस आपके partner सच में खुलकर बात नहीं कर रहे हैं लेकिन कोई है जो बार बार patience खो देता है यहां भी कुछ इस blockage के वज़ा से कोई है जिसका patience हो सकता है और fighting हो सकती है तो थोड़ा aware रहे हैं आ बहुत बिंदास थे लेकिन अब इन्हें क्या हो गया है यह इनके अंदर भी patience नहीं होता है ठीक है तो यह चाहते हैं कि आप अपना धियान रखें आप नहीं हो तो यह कुछ भी नहीं कंप्लीशन या हार्मनी यह वाली vibration यहां पे दिख रही है तो बहुत सारे आपके partner commitment त चुपा सकते हैं आपको मना सकते हैं ठीक है तो commitment की बात हो सकती है लेकिन यह खुस नहीं है आपके person miss बहुत कर रहे हैं चाहत बरी है प्यार बरे अटैच्मेंट बढ़ रहा है और आपसे मिलना चाहते हैं अगर आप नाराज हो तो आपकी नाराजगी दूर करना चाहते है travel दिख रहा है call message दिख रहा है लेकिन यहां पर fight नहीं करना है ठीक है be strong ठीक है आपके person कहना चाहते हैं आपकी fighting से डरते तो हैं ठीक है good news है तो बहुत सारी viewers call message या travel या reunion हो सकती है बात मुलकात हो सकती है देखती हूं उनका action in the space guide करें कहा जाते हो इस person को भी सुकून नहीं आता लेकिन क्या है कि यह practical सोचने वाले हैं दिमाग से सोचने वाले हैं तुरा ego से deal करते हैं तो यह balance करे या ना करे control करना यह जानते हैं ठीक है अगर आपकी energy नहीं मिली तो फिर that party की ऐसे की तैसी कर देते हैं आपके partner आप मतलब गुस्सा जो होता है ना third party पर उतार देते हैं और फिर third party जहां गुस्सा उतारता है उतारती है तो फिर यह आपको याद करते हैं सबसे ज़्यादा आपके partner ही पीछ मरजान में हैं ठीक है वही जिनकी को balance नहीं कर पारे situation को relationship को अब दोनों हाथे में लड़ू रोएंगे बाबा तो ऐसे कैसे होईगा ठीक है decision तो लेना ही होगा ना in balance energy में सबकी जिनकी बरबाद होती है जुआ शुआ नहीं हम इंतेजार करेंगे judgment कोई तो है जो decision लेना चाहता है judgment चाहता है justice चाहता है बहुत बड़ा action तो नहीं है बाबू में कह देती हूं लेकिन वह आ रहे हैं क्योंकि आप seven of wands एको एक नहीं सुरुआ चाहरें लेकिन life के problems खत्म नहीं हो रहे है 11-11 reunion की chances आ गए है तो बहुत सार भी और इंतिजार की घड़ियां खत्म हुई six of cups की भी energy है page of source देखिए commitment की बात कर सकते हैं समझा सकते हैं लेकिन आप page of source की energy है page of wants की energy है seven of wants की energy यह आपके person आपको समझा सकते है commitment को लेकर delay कर सकते हैं लेकिन यह कह सकते हैं कि मैं तुमें commitment दूँगा या दूँगी ठीक हैं यह वाली vibration है चारियेट death reward एक नई शुरुआत बहुत सार भीवर्स आपकी दुआ कबूल हुई दिखिए judgment और नीचे death reward कुछ ending हुई थी तो अब कुछ new beginning भी होगी भाई आपके partner तो भाई यह masculine energy में है ठीक है पूरी masculine energy में है ठीक है उनके लिए कडिये माइने रख रहा है भी finance माइने रख रहा है ठीक है दिखिए ten of source नहीं पा रहे है फाइटिंग से बचना है आप देख लो उनकी लाइप में भी फाइटिंग है बट आपको फाइटिंग से बचना है यह बहुत balanced energy नहीं है अधिक है कैपिरिकॉं टॉरेस वर्गो लिबय सचिंग और घन्य और क कुंभ मिठोन और तुला सारे साइन है तो बहुत सारे वीवर्स आप दुआ कर रहे हो आपको जस्टिस चाहिए तो आपको जस्टिस मिलेगा ठीक है आपके पार्टनर आपको परफेक्ट पार्टनर के रूप में देख रहे हैं ठीक है टेन ओफ सोर्स की एनरजी है ये परसन देखिए परशान तो है लेकिन ये खुल कर आपके साथ कोई बात नहीं करना चाह रहे हैं कि आपको प्रेशर दे चीक है आपको प्रेशर देना नहीं चाहते हैं लेकिन आज कल इनके काम में भी तरकी नहीं है, ग्रोथ नहीं है काम बहुत कर रहे हैं महनत कर रहे हैं काफी महनत कर रहे हैं लेकिन इनके काम में रुकाबटे आ रही हैं किसी परकार का काम में इनकी ग्रोथ नहीं हो पा रही है और थरजा ये स्ट्रेस ले रहे हैं ये परसे इस्ट्रेस तो ले रहे हैं या ये आपसे खुलकर बाते नहीं क करना चाहते हैं लेकिन कहीं न कहीं उसके बाब जूद भी इनके मन में वो खुसी नहीं है या इनके लाइब में कोई आपके सिवा थर्ट पार्टी है जहां ये कहीं न कहीं बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं ना आपके साथ ना थर्ट पार्टी के साथ ना ही वर्क प्लेस पर और नहीं अपने लाइब में लेकिन इस वक्त इन्हें मिलना है तो मैं यह कह देना चाहूंगी बहुत सारी इमोशन काफी स्ट्रॉंग है लेकिन चोटा मुटा है बहुत बहुत बड़ा एक्सन नहीं है हाँ कमिट्मेंट की बात कहकर आपको समझा सकते हैं मना सकते हैं और यह प बहुत बड़ा आपको कमिट्मेंट की बात खुल के एक्स्पेस नहीं करेंगे कहने हैं मतलब हाँ टाइम आएगा तो सब कुछ करेंगे हैं पहले मुझे करियर फे फोकस करने दो बहुत हार्डवर्ग कर रहा हूं महनत कर रहा हूं मुझे भी कुछ अचीव करना है मुझे तो हो सकता है इस परसन को आपसे फाइनांसली भी सपोर्ट लेने की एक चाह है ठीक है और आपको इमोसन ये फ्लो कर सकते कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं कि क्यों इन्हें जरुवत हो रही है ठीक है जैसे भी जरुवत इस वार उन्हें फिल हो रही है देखिए अगर आपके हैल्थी सुच रही थी या प्रॉब्लम चाहरे थे पेंटिकल में तो अब कुछ भी हैं फे विवर्स आप अपने लाइफ में करियर के ग्रोथ पर हो अगर आपकी बात की जाए तो कुछ विवर्स आप लाइफ में करियर को लेकर सोच रहे हो तो यहां पे कही कई आपको good news मिल सकता है किसी तरह का finance को लेकर या आप जहां job करते हो किसी तरह से आपको good news मिल सकता है ठीक है या कोई opportunity मिल सकती है promotion मिल सकता है यह हमारे कुछ viewers के लिए है कि आपके तरफ कुछ एक action हो रहा है good news मिल सकता है चाहे office से हो, opportunity हो, नया job हो या finance में growth हो गया हो या किसी तरह miracles abundance आया हो तो कुछ viewers आपके तरफ कुछ good news है यह कुछ viewers आपके लिए है ठीक है जो आप मैनत कर रहे हो hard work कर रहे हो तो कही न कहीं से आपके तरफ good news भी आ रहा है तो यह हमारे कुछ वर्स के लिए vibration है तो जो अच्छी बात है तो कहीं न कहीं कुछ वर्स आप थोड़ा आज खुस भी रह सकते हो किसी तरह का आपके तरह आपने action है रहा है partner का हो, job का हो, promotion का हो यह आपकी financially growth बड़ी हो, यह आपके opportunity मिली हो तो कुछ वर्स कहीं न कि आपके तरफ कुछ बड़ा action होने वाला है या हुआ है तो कुछ वर्स आज आप celebrate करने वाले हो, enjoy करने वाले हो तो happy happy changes कुछ viewers के life में हो रहा है जो कि यह अच्छी बात है कुछ वर्स आपकी दूआ कबूल हुई है, जो आपके wish भी पूरी हो सकती है तो बहुत सारी viewers, यहाँ पे आपके partner offer करना चाहते है emotions है, कब offer करना चाहते हैं, दूआ करें कि आप दोनों के रिस्ते balanced हो आप लिए आप passionate है, लेकिन life में struggle है बाबो देखा जाए, काम कर रहे हैं, लेकिन एक काम का खुल कर जो काम का क्या होते हो stability नहीं मिलना, काम का hard work करना लेकिन उसका result नहीं मिलना यह वाली vibration है, लेकिन feelings कभी कभी काफी यह दबाते हुए दिखते हैं कभी कभी काफी so नहीं पाते हैं, काफी social लगते हैं past को लेकर, आपको लेकर, खुद को लेकर, situation को लेकर और यह खुल कर अब तक express नहीं कर पाने, लेकिन इनके अंदर आपके लिए passionate energy है देख सकते हो, king of wants, king of source, यह आपके तरफ बढ़ना चाह रहे हैं ठीक है, लेकिन इस इनसान से, चाहे male हो, female हो, बहुत सोंच समझ कर बात कीजिए ठीक है न, कभी कभी होता है, कि जब blockage होता है, जब इनसान devil trigger करता है तो आप कुछ बोलोगे न, तो यह इनसान struggle के वज़े से, परसानी के वज़े से, वो दो-तीन बात आपको सुना जाएगा जो आपको hurt कर सकता है, जो आपको anxiety कर सकता है, fight करा सकता है, तो कुछ वर्स आपको aware रहना है तो बहुत सारे viewers, यहाँ पर action दिख रहा है, chariot है, और reunion है, कुछ लोग है, इंतिजार की घड़ियां खत्म है, action की energy है, प्यार offer करना चाहते है, no contact situation, six of cups की तो यह person आपको प्यार offer करना चाहते है, यहाँ पर किसी के घर में puppy या dog है, ठीक है, आप यह आपके person के life में, कहीं न कहीं, या बहुत animal से, dog से प्यार करना, एक attachment है, आप यह आपके person के हो सकते हैं, travel करना बहुत पसंद है, यहाँ पर यह आपके person को, celebrate करना, enjoy करना, fun करना, बहुत पसंद है, आपके person को, तो कुछ इस तरह की vibration है, जो आपसे match होड़े ही है, ठीक है, और बहुत सारे आपके अंदर emotions है, इस partner के लिए, और इस partner के वज़े से, आप कहीं न कहीं बहुत ज़दा manifest करें, तो कुछ yours आपके तरफ बहुत strong good news आ रहा है, लेकिन कुछ yours है, struggle है, प्रशानी है, अगर आपने कुछ कह दिया, तो यह आपको भी सुनाने से पीछे नहीं अटेंगे, यह भी एक नहीं, दो नहीं, तीन, चार सुना देंगे, तो थोरा सा भीवर्सी अवेर रहिएगा, क्योंकि पूरी तरह आपके partner balanced नहीं है, यह आपके लिए emotions और आपका attention पाना चाहते हैं, अगर आपने उन्हें avoid कर दिया है, ignore कर दिया, attention नहीं दिया है, तो यह person के मन में बहुत सारी बाते हैं, दुविदा हैं, जो आप पर उतार सकते हैं, ठीक है, तो बहुत सारी विवर्स, अगर आपने दूआ किया है, manifestation किया है, तो यहाँ पे कोटा मुटा ही action या gesture, कम से कम चीजे तो सही हो, यह अपने button को कम करना चाहते है, प्रेशन को कम करना चाहते है, क्योंकि इन्साइटी भी होती है, healthy issue भी होती है, लेकिन कहीं न कहीं आप अपना ध्यान रखिए, आपके person भी कहना चाहते हैं, तो यह है आपके partner की आज आपके अनरजी, लेकिन जाते-जाते मैं बोलना चाहूंगी, जाते-जाते और आते आते हैं, आवेर हैं, fighting से बचे हैं, क्योंकि यह बंदा वैसे हैं, क्योंकि पूरी तरह balance नहीं है, सब के लिए नहीं, कुछ के लिए भी हो सकता है, कि अगर इनके life में struggle, problem चल रहा है, त आपके पार्टनर की, वीडियो अच्छे लगे दियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन चरू दबाएं, God bless you and thank you.